रूस युक्रेन जंग अभी अपने चरम पर है दोनों ही देश जंग में बराबरी से एक दूसरे का मुकाबला कर रहे हैं पुतिन और जलिंस की हर संभव प्रयास कर जंग को अपनी दिशा में मोडने की कोशिश में हैं लेकिन इस बीच जंग की एक और खबर से दुनिया सकते में हैं यूरोप और एशिया के बॉर्डर पर बसे देश अजर्बैजान और आर्मेनिया के बीच तनाव शुरू हो गया है ये तनाव इतना आगे बढ़ गया है कि रूस युक्रेन की तरह ये दोनों देश आपस में जंग करने पर अमादा हो गये हैं अजर्बैजान के हालिया हमलों से आर्मेनिया दहल गया है अजर्बैजान के रक्षा मंत्राले ने जानकारी देते हुए बताया कि आर्मेनिया के नियंतरण वाले नार्गोनो काराबाग में तोप खानों से समर्थन देते हुए अपने सैनिकों को भेजा हुआ है साथ ही इसे एक आतंकवाद विरोधी ओपरेशन बताया अजर्बैजान की सेना आर्मेनिया के कबजे वाले शेत्र में घुश चुकी है और चेतावनी दी है कि जब तक आर्मेनिया इस सेना आत्म समरपड नहीं करती तब तक उसका अभियान नहीं रुकेगा अजर्बैजान और आर्मेनिया के बीच जंग की शुरुवात होते ही आर्मेनिया से पहाड़ी शेत्र के सोलगावों से साथ हजार से अधिक लोगों को निकाला गया है वहीं आर्मेनियाई अधिकारियों ने दावा किया कि शेत्र की राजधानी के आसपास भारी तोप खाने की गोले बारी से कम से कम दो नागरिक मारे गए हैं और इग्यार घायल हो गए हैं आर्मेनियाई प्रधान मंत्री निकोल पिशियन ने कहा कि उनकी सेना लड़ाई में शामिल नहीं थी और सीमा पर स्थिती स्थिर थी इस बीच रूस ने कहा कि वह अजरबैजान और आर्मेनिया दोनों के संपर्क में है और उनसे दोनों पक्षों से नारगोनों काराबाग संगर्स को लेकर हल करने के लिए बातचीत करने का आगरह कर रहा है। इसके साथ अमेरिका के विदेश मंत्री अंटनी ब्लिंकेन ने भी अजरबैजान से जाती आर्मेनिया यलगाववादी शेत्र नारगोनों काराबाग के खिलाफ शुरू किये गए सैन्य अभियान को तुरंट समाप्त करने का आगरह किया है। अजरबैजान के हमले के खिलाफ आर्मेनिया में प्रदर्शन सुरू हो गए। लोग प्रधान मंत्री को इस्तीफा देने की मांग कर रहे है। लोगों की इस भीड को तितर वितर करने के लिए पोलिस को बल प्रयोग भी करना पड़ा है। और अजरबैजान के बीच वर्षों पुराना तनाव जस का तस बना ही हुआ है। इससे पहले अजरबैजान और आर्मेनिया में दो बार युद्ध हो चुके हैं। पहला युद्ध सोवियत संग के पतन के बाद 1990 के दशक में शुरू हुआ था। जबकि दूसरा 2020 में दोन 20 दिनों तक चला था।